तो चलिए समझते हैं कि अमेरिका में पिक्चरों को रेटिंग कैसे दी जाती है, कि मतलब हाँ ये पिक्चर बड़ों के लिए है और हाँ ये पिक्चर बच्चों के लिए। तो गुरु in total American Motion Picture Association के पास पांच रेटिंग के सिस्टम है। पहला आता है जी, मतलब कि जनरल ऑडियंस, हर कोई देख सकता है इसे, अभी गर्मा गर्म पैदा होने से लेकर वेंटिलेटर तक कोई भी रोक नहीं है। दूसरा आता है पीजी रेटिंग, मतलब कि पेरेंट्स के सुझाव में नहीं तो उनके मार्गदर्शन में देखी जानी चाहिए, क्योंकि कुछ चीजों बच्चों के लिए सही नहीं हो सकती हैं। तीसरा आता है पीजी थर्टीन, जिसका मतलब है कि पेरेंट्स को स्ट्रांगली चेतावनी दी जाती है कि तेरह साल से कम उम्र वाले बच्चों के लिए यह माल ठीक नहीं हो सकता है। चौथा आता है आर रेटिंग, जिसका मतलब होता है रिस्ट्रिक्टेड, मतलब कि सत्रह साल से कम उम्र वाले बच्चों के लिए पेरेंट्स या गार्जियंस के साथ देखना इंपॉर्टेंट है। अब पांचवा आता है NC seventeen, only for adults, जिसे पहले एक्स रेटिंग के नाम से भी जाना जाता था, जिसका मतलब होता है कि चाहे जो कुछ ना हो जाए, सत्रह या उससे कम उम्र वाले बच्चे तो नहीं ही देखेंगे। और हाँ, इसमें वो सारा माल भी आता था, तभी तो उसका नाम बदलना पड़ा।